नया दिन, नई सुबह और चलते हैं एक नए सफ़र में।
Hi everyone guys, welcome back to new vlog. दोस्तों यहाँ पे मैं हूँ अब राजस्थान में और आपको कुछ दिखाता हूँ जो कि यहाँ पे खेती होती है। आप देख रहे हो ये है जो इंडी आती है, उसका इंडी का तेल, और ये है टोटल यहाँ पे कम से कम 10-12 बीघे ज़मीन है। इंडी की खेती होती है ज़्यादातर यहाँ पे, इस सब की खेती है। तो यहाँ पे ये है ना जो जीरा आता है, उस जीरे की खेती की हुई है, बहुत ही शानदार है, आप देख सकते हो। गाइस मैं यहाँ पे हूँ एक सुनसान जगह पे, और यहाँ पे ये डबल लाइन रोड है, वहाँ से भी गाड़ियाँ आती है, इस साइड से भी गाड़ियाँ आती है।
दोस्तों यहाँ मेरे आसपास जितने भी लोग रहते हैं वो सब खेती करते हैं और अपना धान उगाते हैं और उस फसल को काटते हैं और फिर बाज़ार में जाके उस फसल को बेचते हैं और उसी फसल के ज़रिए ही वो अपना गुजारा करते हैं। जैसे कि गाइस आप देख रहे हो ये टंकी मेरे से दो से ढाई किलोमीटर दूर है, लेकिन मैं जाने वाला हूँ इस टंकी का विजिट करने और वहाँ से किस तरह से व्यू दिखता है। गाइस जहाँ से हमारे पानी की सप्लाई आती है उस टंकी के ऊपर मैं चढ़ गया हूँ और वहाँ से आपको दिखाता हूँ कि मेरे आसपास के लोगों का किस तरह से घर बना हुआ है और किस तरह से ये खेती करते हैं। हर एक के पास अपना बोरिंग है।
गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आठवीं क्लास तक गवर्नमेंट की स्कूल है बच्चों के लिए। यहाँ बच्चे भी है और बच्चे खेल भी रहे हैं।
एक ऐसी जगह पे आया हूँ जो आपको दिखाता हूँ, और यहाँ पे मैं लगभग सौ फीट ऊपर से ये वीडियो बना रहा हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो ये रोड जा रही है और वहाँ मेरी गाड़ी खड़ी है, पानी की टंकी बनी हुई है। फिलहाल इस टंकी पे मैं चढ़ा हूँ, यहाँ से लेके और यहाँ तक मैं ऊपर आया हूँ। यहाँ से आप देख सकते हो कि गाड़ी आ रही है। कि सर बहुत ही शानदार व्यू है।
गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो एक बंदा है जो खेजड़ी का पेड़ है उसके ऊपर चढ़ा हुआ है और उसके ऊपर चढ़ के खेजड़ी को काट रहा है, और काटने के बाद में जो नीचे बकरी है उनको डालता है, तो बकरी का ये खाना है। मैं कुछ इस तरह ही बकरियों का पालन।
दोस्तों गांव के आसपास के लोग कुछ इस तरह से सफ़र करते हैं, बाइक से भी आना जाना ज़्यादातर होता है लोगों का।
आई होप दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। चैनल पर नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइबर जरूर करें।